सुपरमैन पंच हम लोगों के लिए हो सकता है कोई बहुत बड़ी बिग डील हो, लेकिन Solo Sikoa के लिए तो ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि यहाँ पे आप देख ही सकते हो जब स्मैकडाउन से Solo Sikoa जा रहे थे तो उस टाइम पे वो इस तरीके से कुछ ऐसे Roman Reigns को मॉक करते हुए भाई क्या है ये, मेरे को ना थोड़ा लग रहा है Solo Sikoa के साथ गलत हो गया यार, उनको Roman Reigns जैसे इतने बड़े नाम के सामने रखा गया है कि अब वो कुछ भी करे, क्योंकि रोमन का लेवल इतना ज़्यादा है तो सोलो का लेवल जो थोड़ा सा कम ही लगता है। मैं जेन्युइनली इंटरेस्टेड हूँ ये देखने में कि ब्लड लाइन से अलग जाके भी Solo Sikoa का फ्यूचर कैसे होता था, क्योंकि मुझे लगता था वो उनका एक्चुअल टेस्ट भी है और शायद वहां से फिर एक साइड पिक करने फिर सही रहेगा कि हाँ Solo Sikoa सच में तगड़ा है या फिर मतलब ये सिर्फ ब्लड लाइन की वजह से ही चल रहा था। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome guys आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। और भाई देखो, मेरे को हॉस्पिटल के कुछ चक्कर वक्कर लगाने पड़ गए थे, इस वजह से मैंने अभी All Out पूरा शो नहीं देखा है। लेकिन भाई क्या करा इन्होंने, अगर आपको डब्ल्यू डब्ल्यू के सॉरी प्रोफेशनल रेसलिंग के एक शो में ऐसी चीज़ें दिख रही हैं तो ये भी सवाल उठने लगते हैं कि क्या ये प्रोफेशनल रेसलिंग है भी। पहले तो आपको जो सारे All Out के रिजल्ट हैं वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। मैं सिर्फ दो चीज़ों के बारे में बात करूंगा। एक तो ब्रायन डैनियलसन का जो चैंपियनशिप के लिए मैच था जैक पेरी के सामने, वो सक्सेसफुली इसको डिफेंड कर लेते हैं, लेकिन इसको डिफेंड करने के बाद ब्रायन डैनियलसन के साथ कुछ ऐसा हुआ है जो कि देखने में भी डिस्टर्बिंग लगेगा। आप सोचोगे कि नहीं भाई, मतलब एग्जैजरेट करके नहीं बोला, सच में ऐसा हुआ है कि आपको लगेगा भाई रुक जाओ मत करो, शायद कुछ बात जो है गड़बड़ हो सकती है। जॉन मॉक्सली ने आके जो इतने टाइम से वो कुछ तो बड़ा क्रिप्टिक सा अपना बिहेवियर दिखा रहे थे, आज वो क्लॉडियो के साथ आते हैं, यूटा के साथ आते हैं, पाक भी उनके साथ थे, मरीना भी उनके साथ जो है, इन्होंने आके ब्रायन डैनियलसन के ऊपर अटैक किया है। अटैक करना भी क्या बोलूंगा मैं इसे, इसको लिटरली मारना बोलूंगा। अब आप खुद सोचो, यहाँ पे जो चैंट लग रहे थे क्राउड की तरफ से वो थे this is M U R D E R. अब आप इसको जोड़ के देख लो, क्योंकि मैं बोलता नहीं हूँ, बोल के फिर कई बार ना लोचा हो जाता थोड़ा सा वीडियो में, क्योंकि जॉन मॉक्सली ने ब्रायन डैनियलसन को प्लास्टिक पॉली बैग के अंदर उनका मुंह ढक दिया ऐसे। अब सोचो अगर मुंह में पन्नी ऐसे पहना दी जाए पूरी ऐसे चिपका के कि सांस लेने का कोई स्कोप ना बचे, तो फिर उस बंदे के साथ क्या हो सकता है, पता नहीं कितने, मतलब वो I think तीन दो मिनट तक तो उन्होंने ऐसे उनको ऐसे बांध के रखा ही होगा, वो दो मिनट दो घंटे लग रहे थे और पूरा ऐसा माहौल क्रिएट हुआ भाई, ये मतलब उसको देखने में ही बड़ा अजीब सा लग रहा था यार। वो हालत कुछ ऐसी हो गई ब्रायन डैनियलसन की कि उसके बाद जो मेडिकल टीम है वो भी आती है भाई, उनको ऑक्सीजन मास्क सब सब कुछ लगा रहे हैं वो। और जॉन मॉक्सली जो कह रहे थे this is not your company, ऐसा करके उन्होंने कुछ बोला, अभी भी नहीं समझ में आ रहा, क्योंकि पहले जो किया उसके अगले हफ्ते जो किया और अब जो किया बहुत ज़्यादा डिफरेंस लग रहे हैं। क्या ये शेन मैकमैहन का आना, इन्वेजन वाला जो एंगल है, इसको कुछ इस तरीके से सेटअप किया जा रहा है, लेकिन भाई बहुत ही खतरनाक ये चीज़ थी, मतलब ज़रूरत भी थी, मैं तो ये कह रहा हूँ। लेकिन भाई ये तो बोलना पड़ेगा इस चीज़ से जो जॉन मॉक्सली के कैरेक्टर के ऊपर लोगों का इंटरेस्ट डेवलप हो गया है वो अब नेक्स्ट लेवल का है, क्योंकि उन्होंने टारगेट भी सीधा ब्रायन डैनियलसन को बनाया है जो कि एईडब्ल्यू के इस समय वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन है। तो अब देखते हैं पहले तो ब्रायन डैनियलसन की हालत कैसे होने वाली है आगे जाके, मैच भी किया उसके बाद उनके साथ ये चीज़ हो गई और अब जॉन मॉक्सली को इस मिक्स में डाला है, तो मुझे लगता है हाइप जो जॉन मॉक्सली की चली गई थी I think 2022 के आसपास से एईडब्ल्यू के शो में, अब वो दोबारा से वापस आने वाली है। और शो के मेन इवेंट में तो लिटरली ये अगर ये जो प्लास्टिक बैग पॉली बैग के अंदर दबाया था, ये आपको लग रहा है कि इतना नहीं है, तो इस मैच के अंदर जो आपको मूवमेंट दिखेंगे, जो स्वर्व स्ट्रिकलैंड और एडम हैंगमैन पेज का मैच था, सब मैंने आपको बताया था कैसे घर पर जला दिया था। भाई इसमें वो लकड़ी का टुकड़ा लेके आया जा रहा है जो कि स्वर्व का घर जलाया जलाया था उससे है। यहाँ पे मुंह में स्टेपल कर दिया जा रहा है, एक पत्थर लेके आ रहा है उस पर पटक रहे हैं, अपनी कमर जो है मार रहे हैं। सुई भाई क्या किया, वो मुंह में ऐसे डाल दिया। मतलब मैंने अपनी वीडियो में बहुत बार बोला है कि जो फैंस है वो थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं, लेकिन मुझे लगा भाई मैं भी सॉफ्ट हो गया हूँ, क्योंकि ये कुछ ज़्यादा लगता है मुझे फिर प्रोफेशनल रेसलिंग के हिसाब से। लास्ट में चेयर शॉट भी पेले गए हैं फिर, और ये अनसैंक्शनड मैच था, यानी कि एडब्ल्यू ने पहले ही बोल दिया था इस मैच में जो भी कुछ होने वाला है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकते हम लोग। तो ये All Out बहुत ही एक्सट्रीम फैशन में एंड हुआ। एक मैंने मीम देखा था कि ऑल इन में कैसे सब हरा भरा है, लेकिन All Out में कैसे सारी डार्क चीज़ें हुई है। जो भी है एईडब्ल्यू इस समय बहुत अच्छी तरीके से स्टैंड आउट कर रही है। थोड़ा क्रिटिसिज्म भी मिल रहा है ऐसे स्पोर्ट्स को लेकर, क्योंकि सच में ये बंदे के हेल्थ को लेके फिर कंसर्न में डाल देते हैं। बट जो भी है वो ब्रायन डैनियल्सन और Jon Moxley की स्टोरी लाइन तो कुछ तगड़ी पेस पकड़ने वाली है, और एईडब्ल्यू डेफिनेटली अपने शोज में ऐसी चीजें करती है जो कि उनको टॉकिंग पॉइंट दे और सबकी हेल्थ सही रहे। तो मुझे लगता है फिर इतना ज़्यादा चीज़ों से कोई फर्क पड़ता नहीं, क्योंकि ऐसी एक्सट्रीम चीज़ें फिलहाल डब्ल्यू डब्ल्यू तो ऑफर नहीं कर रहा। तो आप बताना all in all out show के बारे में आपके क्या थॉट्स हैं। बाकी अब जाके मैं आराम से इस वीडियो के बाद पूरा शो बैठ के मस्त तरीके से देखूंगा, वरना फिर वीडियो और भी ज़्यादा लेट हो जाती। Episode number three that's epic series the return of Brock Lesnar जो 2012 में हुआ था, उसके ऊपर जो एपिसोड है सीरीज का वो आ चुका है। भाई अगर ब्रॉक लेसनर को आज के टाइम में इस, इस तरीके से देख रहे हो तो उसकी बुनियाद, उसकी नींव कैसे डाली गई थी उस मूवमेंट में आपको वापस लेके जा रहे हैं। ऑलरेडी दो एपिसोड आ चुके हैं सीरीज में, तो ये तीसरा एपिसोड है, जाके सुनना जरूर, लिंक आपको पहले ही डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपको बताइए वहाँ पे कंटेंट बहुत डिफरेंट है, बहुत अलग है। इस एपिसोड में तो फिर आपको ब्रॉक लेसनर के मतलब ब्रॉक लेसनर के अभी वाले रिटर्न को भी डिस्कस किया, तो लिंक पहले ही डिस्क्रिप्शन में। कल स्मैकडाउन के शो में आपको पता है Giovanni Vinci के साथ कैसे बड़ा वाला स्कैम हुआ, इतने सारे उनके वीडियो पैकेजेस दिखाने के बाद अब उनका रिएक्शन क्या है। उनका रिएक्शन बहुत ही सिंपल है, कहते हैं तुमने ऐसा कब देखा कि रेफरी ने दोनों जो रेसलर्स हैं उनको तैयार भी नहीं होने दिया और उससे पहले उन्होंने बेल बजवा दी, और इसी वजह से Giovanni Vinci को मौका नहीं मिला और वो अपने एंट्रेंस गियर पर ही हैं अभी वो, ऐसा उनका कहना था कि मैं जो है मैच हार गया। तो ये करके जो है उन्होंने थोड़ा सा अपना एक्सप्लेनेशन दिया है। बट अभी मैंने जैसे बोला मैं दो तीन हफ्ते अभी देखूंगा कैसे Giovanni Vinci को बुक करते हैं, मैं एकदम से जंप नहीं करने वाला अपने वर्डिक्ट के ऊपर। बट अपोलो क्रूज के लिए देखो कैसी बात है, मैं कहाँ सोचा था भाई बंदे को अपनी एंट्रेंस नहीं मिली, लेकिन जो लास्ट विक्ट्री अपोलो क्रूज को मिली थी मेन रोस्टर में वो थी केविन ओवंस के सामने जब वो अपनी इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप को डिफेंड कर रहे थे, 2021 की ये बात। और अब जाके उनको एक मैच जीतने का मौका मिला और सोचो चार सेकंड के अंदर, ये टिपिकल विंस मैकमैहन टाइप की बुकिंग है, बट क्योंकि ट्रिपल एच ऐसा कर रहे हैं तो मैं थोड़ा सा मान सकता हूं कि नहीं भाई अभी जो भी पका रहे हैं उसका टेस्ट शायद बढ़िया आ सकता है। Cody Rhodes के कैरेक्टर को लेके आपको पता है बहुत सारी बातें होती रहती हैं। अब Cody Rhodes के हील टर्न को लेके क्या डब्ल्यू डब्ल्यू कोई प्लान एग्जीक्यूट कर सकती है, तो इस समय ऐसे कुछ जो इंटरनेट पर चीजें हैं वो ये है कि Roman Reigns और Cody Rhodes की शायद अब जो फ्यूड होगी उसमें ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू एंगल डाल सकती है कि ये वो पॉइंट हो जब Cody Rhodes का हील टर्न हो जाए, क्योंकि इस कैरेक्टर के साथ अब लोगों को लग रहा है कि सैचुरेशन में आ चुके हैं Cody Rhodes, क्योंकि वो हमेशा I am a good guy, I respect, ये सब जो है वो चलता नहीं है आजकल, आपको पता है प्रोफेशनल रेसलिंग में। इस बात के लिए भाई जॉन सीना के कैरेक्टर को क्रिटिसिज्म तब मिलता था वो पुराने टाइम में, आज से दस साल पहले की मैं बात करूँ तो अब जाके फिर ये चीज़ ज़्यादा टाइम वर्क नहीं करने वाली, ठीक है स्टोरी फिनिश हो गई है जो भी है, बट अब शायद कैरेक्टर में एक चेंज कुछ इस तरीके से प्लांट हो सकता है, क्योंकि जब भी हील टर्न होगा Cody Rhodes का बड़ी स्टेज में होगा, तो क्या पता जो तीसरा मैच है Cody Rhodes और Roman Reigns का, क्योंकि रोमन बेबी फेस है, तो शायद इस बार Cody Rhodes आपको एक हील दिख सकते हैं। एमवीपी ने इनडायरेक्ट वे में डायरेक्ट वे में कैसे भी बोलो ट्रिपल एच को इडियट बोल दिया है। वो ये कहते हैं कि ओमोस के साथ जब मुझे पेयर किया गया था तो कुछ ऐसा प्लान था ट्रिपल एच का कि बस इसको एक अट्रैक्शन की तरह यूज करना, जो मैंने आपको अपनी एक वीडियो में बताया भी, I think मुझे याद आ रहा कहीं तो मैंने इसको शेयर किया था कि बस वो उसको एक अट्रैक्शन की तरह यूज करते थे ओमोस को। और सोचो कितना इडियट हो सकता है कोई बंदा, ऐसा एमवीपी का कहना है कि इतने बड़ा छह फुट तीन, छह फुट तीन इंच, सॉरी, सात फुट तीन इंच का बंदा और भाई चार सौ पाउंड के आसपास उसका वेट है, अगर तुम उस बंदे से पैसे या बिजनेस नहीं बना पा रहे तो फिर तुम बिजनेस क्या, मतलब फिर कैसे और क्या बात बोल सकते हैं इसके आगे। तो ये एमवीपी का कहना है। वैसे एमवीपी के बारे में अभी वो बहुत सारी चीज़ें अभी नेगेटिव चल रही हैं, जैसे रेसिस्ट होने वाली बात भी बोली गई थी कि एमवीपी ट्रिपल एच को बोल रहे हैं, बट उन्होंने अब उन चीज़ों से तो थोड़ा अपने आप को पीछे खींच लिया। तो इतना तो है कि एमवीपी इस समय हेटेड बन चुके हैं और मुझे कहीं कहीं लगता है कि भाई उन्होंने बातें कुछ ऊटपटांग बोली हैं वैसे भी। अच्छा एमवीपी की बात चल रही है तो भाई हर्ट बिजनेस, बॉबी लेस्ली, सारी फैक्शन का भी आपको सीन पता है। Cedric Alexander के बारे में ये पता चला है हमको कि उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ एक और मल्टी ईयर की डील साइन कर ली है। ये लोगों को बहुत अटपटा लग रहा है सुनने में कि भाई सारे बंदे तो इधर उधर चले गए अपने, तो Cedric Alexander को भी ऐसा कंपनी में क्या देख रहा है जो कि अब वो इसी कंपनी में स्टे कर रहे हैं। बट जो भी लोग कह रहे हैं पैसा भी एक रीजन हो सकता है, लेकिन हाँ है तो अजीब कि भाई अब Cedric Alexander क्या कर रहे हैं, यूज तो उनका वैसे भी डब्ल्यू डब्ल्यू कर नहीं रही। यूएसए नेटवर्क पर होने वाला अगला स्मैकडाउन का एपिसोड आपको पता ही है, तो शायद इसकी ब्रांडिंग में भी डब्ल्यू डब्ल्यू कोई थोड़ा सा चेंज कर रही है, पता नहीं चेंज है भी या नहीं, लेकिन अभी स्मैकडाउन का जो नया लोगो दिख रहा है वो कुछ इस तरीके का है, कुछ ज़्यादा तो चेंज है नहीं, थोड़ा सा कलर इन्होंने डार्क कर दिया, थोड़ा सा ऐसा एंगल दे दिया है लोगों को, बाकी ऐसा कुछ अलग तो दिख नहीं रहा, तो शायद थोड़ी जो प्रेजेंटेशन है वो अलग हो सकती है। लोगों की डिमांड तो वैसे है कि भाई एक स्टेज नया वाला लाके दो, बट डब्ल्यू डब्ल्यू मुझे लग नहीं रहा इतनी मेहनत करने वाली है अभी इस चीज में। अभी पहला स्मैकडाउन का शो बढ़िया हो जाएगा, उसी में खुश रहो। विंस मैकमैहन की नेटफ्लिक्स डॉक्यूमेंट्री की कितनी ज्यादा हाइप ऑलरेडी बन चुकी है आपको पता ही है, तो इसके बारे में अब ये ओपिनियंस फॉर्म हो रहे हैं कि ये जहां एक पॉइंट पर हम सोच रहे थे कि शायद नेटफ्लिक्स के ऊपर ये जो विंस की डॉक्यूमेंट्री आएगी इसकी वजह से जो विंस मैकमैहन है वो एक बेटर पर्सन दिखेंगे, बल्कि इसका कुछ उल्टा ही हो सकता है कि विंस मैकमैहन का पूरा मामला ही खत्म हो जाए, सब कुछ तहस नहस हो जाए इस डॉक्यूमेंट्री को कंक्लूड करने के बाद, कुछ ऐसी चीजें भी हो सकती हैं। अब विंस मैकमैहन खुद इस डॉक्यूमेंट्री में इंटरव्यू दे रहे हैं तो फिर मेरे को थोड़ा सा अलग लगता है कि नहीं क्या ऐसा हो सकता है, बट फिर जब मैंने क्रिस बेनवा को सुना राइज एंड फॉल, ये खुद बता रहे हैं विंस मैकमैहन को उसी तरीके से उसको लेबल कर रहे हैं, तो भाई कुछ तो कॉन्ट्रोवर्शियल होने वाला है। डब्ल्यू डब्ल्यू की हिस्ट्री की अगर मैं इसको बोलूं मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्री है जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू भी खुद नहीं प्रोड्यूस कर रही है, तो ये कहना गलत बात तो नहीं होगी। कल स्मैकडाउन के रिव्यू में शायद मैंने बोला था कि 99.9999% मुझे लग रहा है Roman Reigns आएंगे स्मैकडाउन में, तो अभी जो स्मैकडाउन का प्रीमियर एपिसोड होने वाला है यूएसए नेटवर्क के ऊपर, वहां पर अगर आप इस ग्राफिक के अंदर देखोगे तो Roman Reigns हमको नजर आ रहे हैं। इससे पहले भी डब्ल्यू डब्ल्यू ने इस वाले मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू ने वेबसाइट पर लगाया था, फिर रोमन को हटा दिया था, तो कंफ्यूजन तो है। डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसा लग रहा है कि रोमन के नाम से सिर्फ दिखा रही है और उसके बाद Roman Reigns आएंगे नहीं। बट अगर स्टील केज मैच वो सारी चीज़ें हो चुकी हैं सेटअप, तो फिर कल वाली वीडियो में उसको रिव्यू में डिस्कस किया था, तो चांस तो भाई पूरा ही लग रहा है। अपने जिम करने के टाइम समय याद आते हैं मुझे, जब मेरे हेडफोन में head of the table music hit होता था स्पॉटिफाई पे, तो स्पॉटिफाई पे ही 39 मिलियन जो स्ट्रीम्स हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं Roman Reigns के इस थीम सॉन्ग के। ये अभी वाले रोमन इज ग्रेटनेस वाले के नहीं हो रहे, ये वो हेड ऑफ द टेबल वाला जो अब तक Roman Reigns हमने पूरे ट्राइबल चीफ वाले टाइम में यूज किया था, वो यार 39 मिलियन भाई स्पॉटिफाई के ऊपर स्ट्रीम होना ये बहुत बड़ा नंबर है। भले ही जिमी ऊसो ने डब्ल्यू डब्ल्यू में आने के लिए बहुत ज्यादा टाइम ले लिया हो, लेकिन उनके बारे में हमको एक थोड़ी इनसाइड अपडेट जरूर पता चल गई है, और वो ये बात है कि Jimmy Uso 100% fit and fine है और अब वो बस वेट कर रहे हैं डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से कॉल आने का कि क्या वो परफेक्ट मूवमेंट है जो डब्ल्यू डब्ल्यू उनका यूज कर सकती है स्टोरी लाइन के अंदर। ऐसा उनके खुद पिताजी रिकिशी ने ही बोला है। रिकिशी बहुत बातें बोलते हैं, आपको पता ही है। वो ये भी कहते हैं कि मतलब अच्छा है कि अब जिमी ऊसो को बहुत अच्छा ब्रेक मिल चुका है, उसकी बॉडी जो है काफी फ्रेश महसूस कर रही है और अब जब वो आएंगे तो एक अच्छा इंपैक्ट क्रिएट कर सकते हैं और शायद ये भी चांस है। भाई ये मुझे बताओ, जब भी स्मैकडाउन हो रही है हर कोई बंदा दिमाग में कहीं ना कहीं लेके तो चल रहा है कि शायद जिमी ऊसो अब आ सकता है, अब आ सकता है। वो चीज़ इतने महीनों से हो रही है कि वो अब तक नहीं हुई है। Roman Reigns भी आ गया तो जिमी ऊसो भी नहीं आया, तो अब शायद अगले स्मैकडाउन में फिर से उम्मीद लगा सकते हैं, क्या पता जिमी ऊसो आ जाए। तो एक रिपोर्ट आई है डब्ल्यू आर के डी रेसलिंग की तरफ से और उनका ये कहना है कि जेकब फाटू को देखा जा रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू में as a major future player in W W. और ये बात मैं आपको इसलिए नहीं बता रहा कि जेकब फाटू तगड़े या बड़े सुपरस्टार बनने वाले हैं, ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आज से दो साल पहले Solo Sikoa के बारे में भी यही बातें बोली जाती थी और उस टाइम पर Solo Sikoa को देख के लोगों की अलग ही एक्साइटमेंट थी, जो कि अब मुझे इस पॉइंट पर नजर नहीं आती। और मुझे तो ये भी लगता है कि जैसे Solo Sikoa की हाइप थी उस समय Roman Reigns के सामने, Roman Reigns को भी देख के ऐसा लगता है कि भाई थोड़ा सा बंदा कहीं ना कहीं सोलो से अंदर तो डर रहा है। वही चीज हम अभी जेकब फाटू के केस में देखते हैं कि Solo Sikoa को देख के ऐसा लगता है भाई ये बंदा तो तगड़ा है, बट Solo Sikoa के साथ अब ऐसा हो सकता है जो अभी की स्टोरी लाइन में चल रहा है, तो भाई फिर ये चीज जेकब फाटू के साथ भी हो सकती है। जो चीज थोड़ा सा स्टैंड आउट करवाती है जेकब फाटू को वो है उनकी रेसलिंग स्किल्स, जिसको कि वो कुछ अलग इंप्रेसिव वे में दिखाते हैं। तो ये जस्ट अभी से आज 2024 8 सितंबर के दिन हम बात कर रहे हैं, देखते हैं 2026 8 सितंबर में वीडियोस वगैरह आ रही हैं तो फिर फिर जेकब फाटू कहाँ होते हैं। चलो ये बात आपको खुश कर देगी बहुत ज़्यादा। रॉक के बारे में हमको ये पता चला है कि डब्ल्यू डब्ल्यू इस समय टारगेट कर रही है कि आने वाले एक या दो महीने के अंदर अंदर रॉक जो है डब्ल्यू डब्ल्यू टेलीविजन पर अपनी वापसी कर जाएं। मतलब अब ऐसा लग रहा है कि वो जो ब्लडलाइन वाली स्टोरी है वो फिर से कंटिन्यू होने वाली है, क्योंकि आपको पता है रेसलमेनिया का टाइम भी पास आ चुका है, रेसलमेनिया का टाइम पास आ गया, इसका मतलब कि रॉक के वापस आने का टाइम आ गया। तो बस अब यहाँ से जो डब्ल्यू डब्ल्यू का आपको पता है जो ग्राफ है वो सारा ऊपर ही जाने वाला है रेसलमेनिया तक, और ऊपर से जब नया साल हिट होगा तब नेटफ्लिक्स के ऊपर वो तो पूरे चांस ही है फिर रॉक के आने के। तो देखते हैं स्टोरी लाइन डब्ल्यू डब्ल्यू किस तरीके से इसको प्लान करती है। बाकी स्क्रीन पर अभी आपको ब्रॉक लेसनर का that's epic वाला एपिसोड देख रहा होगा, उसको जाके जरूर सुनना। ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।